नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों जो GroupD में टोटल 70 टाइप के पोस्ट हैं, उनमें से मैं आज आपको ये 6 नंबर का जो असिस्टेंट loco shed Electrical और 7th number का Assistant Operation Electrical, इन दोनों का मैं आपको Salary slip दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि आपको जब ज्वाइनिंग होगी तो आपको स्टार्टिंग में कितनी सैलरी मिलेगी तथा कितने समय बाद आपका प्रमोशन होकर आप GroupD से आप ग्रुप सी में यानी कि technician बन जाएंगे और उस समय जब आप technician बन जाएंगे तो आपकी सैलरी क्या रहेगी, हम आपको Salary slip के थ्रू आपको पूरा डिटेल में बताएंगे तथा ये भी दिखाएंगे कि इनका प्रमोशन होकर GroupD से technician कितने समय में बने थे। सेम सैलरी जो ये 5th number का असिस्टेंट loco shed diesel है, यानी कि जो Mechanical डिपार्टमेंट का पोस्ट है, उसको भी इतना ही सैलरी मिलेगी, केवल उनका जो डिपार्टमेंट है वो Mechanical रहता है और बाकी इन लोगों का जो डिपार्टमेंट रहता है Electrical से संबंधित रहता है। तो जो 5th number, 6th number और 7th number के पोस्ट हैं, इन तीनों का जो सैलरी है इतना ही लगभग में रहेगा, जो मैं अभी दिखाऊंगा आपको। तो चलिए हम आपको Salary slip पे ले चलते हैं। तो दोस्तों ये Salary slip है, ये हमारे साथ एक लोग हैं वो ड्यूटी करते थे, उनकी Salary slip हम आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे हम इनका नाम को हाइड किए हुए हैं। यहाँ पे देखिए इनका पदनाम खलासी हेल्पर, जब ये GroupD में थे तो इनका खलासी हेल्पर दिया गया था और इनका जो डिपार्टमेंट था वो Electrical था और यहाँ स्टेशन बिल यूनिट ये सब हम हाइड किए हुए हैं। तो देखिए इनका डेट ऑफ ज्वाइनिंग, ये इनका ज्वाइनिंग था 20/6/2016, लेकिन उस समय RESS जो एप्लीकेशन है वो नहीं यूज होता था, तो इसलिए हम ज्वाइनिंग के समय का इनका Salary slip नहीं दिखा पा रहे हैं। लेकिन ये फरवरी 2020 का Salary slip है और इस समय ये GroupD के ही पोस्ट पे थे। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि जब आप GroupD के पोस्ट पे ज्वाइन करेंगे तो कितना मिलेगा। तो देखिए इनका जो बेसिक पे था वो 20,300 हो गया था, क्योंकि इनको 4 साल करीब ड्यूटी करते हो गया था, तो इनका इंक्रीमेंट लग चुका था कई। लेकिन जब आप ज्वाइनिंग करेंगे तो आपका जो बेसिक होगा वो 18,000 रुपये होगा और इनको DRNS allowance के रूप में 3,451 रुपया मिलता था। लेकिन आप इस समय जब प्रेजेंट टाइम में ज्वाइन करेंगे तो आपको जो DA है वो 42% हो गया है, तो जब 18,000 का 42% निकालेंगे तो हो जाएगा टोटल आपका 7,560 रुपये। उसके बाद हाउस रेंट अलाउंस अगर आप रेलवे क्वार्टर नहीं लेते हैं तो आपको 1,800 रुपये मिलेगा और अगर आप रेलवे क्वार्टर ले लेते हैं तो आपको HRA के रूप में 1,800 रुपये नहीं मिलेगा। और ये 1,800 रुपये सिटी के अनुसार वेरी करता है, आप किस टाइप के सिटी में ड्यूटी करते हैं। उसके बाद ये ट्रांसपोर्ट अलाउंस के रूप में ये आपको 1,053 रुपये मिलेगा। तो जो इनका टोटल हुआ था वो ग्रास पे 26,604 रुपये हुआ था, क्योंकि इनका एक दिन का भी एब्सेंट था शायद, क्योंकि इनका जो ड्यूटी डे है वो 29 डेज का है। अगर इनका 30 डेज का रहता तो वो करीब 27,000 के आसपास बनता। और इनका कुछ कटौती भी हुआ था, जैसे रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस स्कीम में 30 रुपया तो सबका कटता है, ऐसे ही इनका कुछ ही कटौती है, देख सकते हैं आप।
उसके बाद ये देखिए आगे का, जब ये कटौती को घटा देंगे तो जो इनका नेट बना था वो 23,364 रुपया। तो इनका ये इंक्रीमेंट के बाद सैलरी है, लेकिन जब आप इस समय जब ज्वाइन करेंगे तो आपको टोटल कितना मिलेगा ये कैलकुलेट कर देते हैं आपको। जैसे बेसिक 18,000 रुपये आपको मिलेगा, उसके बाद डीए के रूप में 7,560 रुपये मिलेगा और HRA 1,800 तथा ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपको 1,053 रुपये मिलेगा। तो इन सभी को टोटल आप करेंगे तो आपको हो जाएगा 28,413 रुपये, 28,413 रुपये अगर आप रेलवे क्वार्टर नहीं लेते हैं तब, और अगर आप रेलवे क्वार्टर लेते हैं तो आपको मिलेगा 26,613 रुपये। तो इस समय आप जब प्रेजेंट टाइम में ज्वाइन करेंगे इस पोस्ट पे तो आपको 26,613 रुपये मिलेगा। और इसमें इस पोस्ट पे अलाउंस कम, बहुत कम है, क्योंकि अदर पोस्ट में जैसे ट्रैकमैन हुआ और जो वर्कशॉप के पोस्ट होते हैं उनमें अलाउंस ज़्यादा मिलता है, इसलिए उनकी सैलरी थोड़ा इससे ज़्यादा ही बनती है। तो ये हो गया इनका स्टार्टिंग का, हम आपको बता दें आपको कितना मिलेगा। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं जब इनका प्रमोशन होके technician बन गए थे तो इनका कितनी सैलरी हो गई थी। तो ये देखिए यहाँ पे ये मार्च 2020 की सैलरी है और इस समय इनका देखिए ये जो पदनाम है यानी कि डेजिग्नेशन, ये technician TRS third है, यानी कि ये टेक्नीशियन थर्ड हो गए थे, यानी कि इनका प्रमोशन टेक्नीशियन के रूप में GroupD से ग्रुप सी में हो गया था। तो देखिए ये 2016 में ज्वाइन किए थे और इनका 2020 में ये टेक्नीशियन बन गए थे, यानी कि ये 4 साल में GroupD से ग्रुप सी में प्रमोट होके टेक्नीशियन बन गए थे। तो इस समय जब आप टेक्नीशियन बन जाएंगे तो आपको लेवल 2 में आ जाते हैं। तो उस समय इनका बेसिक जो था वो 21,100 रुपये हो गया था और जो डियरनेस अलाउंस था उस समय कम ही था, तो इसलिए 3,587 रुपया ही बनता था। इस समय अगर 42% के हिसाब से होता तो और अधिक बनता। और बाकी हाउस रेंट अलाउंस और ट्रांसपोर्ट अलाउंस 1,053। तो इनका जो ग्रास पे बना था, देखिए यहाँ ड्यूटी डे इनका 31 डेज का था, तो यहाँ पे टोटल बना था 27,540 रुपये। और जो नेट पे बना था इनका जो कटौती के घटा दिया जाए तो जो नेट पे बना था वो 24,206 रुपये ये नेट पे बना था। तो जो ये डिपार्टमेंट है Electrical डिपार्टमेंट, इसमें प्रमोशन तो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि देखिए 4 साल में GroupD से ग्रुप सी में प्रमोट होके हो गए थे। लेकिन अदर डिपार्टमेंट जैसे ट्रैकमैन हुआ यानी कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, उसमें प्रमोशन बहुत ख़राब रहता है, क्योंकि मैं 3.5 साल ट्रैकमैन के पोस्ट पे काम किया था, तो अभी मेरा प्रमोशन का कोई चांस ही नहीं बनता था। अभी 5-6 साल बाद शायद एक आध प्रमोशन होता। तो हम आपको ये भी दिखा दें कि आपका GroupD से ग्रुप सी में यानी कि टेक्नीशियन कितने समय में बन सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये बता दिए।
उसके बाद इनका देखिए, ये दिसंबर 2022 का हम दिखाते हैं इनके Salary slip, यानी कि 16/6 साल बाद इनका सैलरी जो हो गया था वो कितना हो गया था। तो इनका जो बेसिक पे हो गया था वो 22,400 रुपये हो गया था। और जो DRNS allowance उस समय 2022 दिसंबर में करीब 38% के आसपास था, तो 38% के आसपास ये 8,512 रुपये हो गया। और हाउस रेंट अलाउंस ये देखिए इलाहाबाद में बड़े सिटी में आ गए थे तो इनको हाउस रेंट अलाउंस के रूप में 4,032 रुपये मिलता था और ट्रांसपोर्ट अलाउंस के रूप में 1,863 रुपये मिलता था। तो इनका जो ग्रास पे बना था वो 36,807 रुपये बना था। और ये जो कटौती होती है तो इसमें एम्प्लॉय इंश्योरेंस में 30 रुपया कटता है और न्यू पेंशन स्कीम में 3,091 रुपया इनका कटा हुआ है। तो जो नेट पे बना है वो 33,686 रुपया बना है। तो जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपका 28,413 रुपये ये ग्रास तो बनेगा और उसमें केवल 30 रुपये ही कटौती होता है। ये जो रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस स्कीम है 30 रुपये कटता है। बाकी 4-5 महीने बाद जब आपका NPS चालू हो जाता है तब जाके आपका NPS में भी पैसा कटने लगता है, करीब 2000 के आसपास आपका स्टार्टिंग में कटेगा। तो अभी तो स्टार्टिंग में आपको यही मिलेगा 28,413 या 26,613 अगर आप HRA लेते हैं तब। तो ये पूरा डिटेल था। देखिए पहले भोपाल डिवीज़न में जॉब करते थे, उसके बाद ये ट्रांसफ़र करा के इलाहाबाद डिवीज़न में आ गए थे। तो हम आपको इनको पूरा डिटेल दिखा दें कि इनका प्रमोशन कितने समय में हुआ था और इनकी सैलरी बढ़ के 6 साल में कितनी हो गई थी। तो ऐसे ही अदर पोस्ट के लिए भी मैं आपको वीडियो डालूंगा, जैसे पॉइंट्समैन, ट्रैकमैन, इन सब का प्रमोशन और इनका सैलरी कैसे बढ़ता है, ये सब का मैं वीडियो आपको देता रहूँगा। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। चलिए फिर बाद में मिलते हैं, धन्यवाद।